सब्सक्राइब कीजिए डिजी कोशिक चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए सबसे पहले लेटेस्ट टेग्नोलोजी वीडियो देख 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 लिए Hey guys, what's up, this is Koshik here and once again welcome to my channel दोस्तो 2018 का ही सुरू में Honor ने दो नय फोन लांच किया है इंडिया में और उसमें से एक है Honor 9 Lite जो कि वर्ल्ड का फर्स्ट क्वार्ड गैमेरा फोन है तो इस वीडियो में मैं Honor 9 Lite का अन्बोक्सिंग करूँगा और आपको ये फोन का डीटेल स्पेसिफिकेशन के साथ साथ और दोस्तो किया आभी आपको ये Redmi Note 4 लेना साहिर रहेगा या तो Honor 9 Lite या तो Mi A1 बेश रहेगा तो दोस्तो आप ये वीडियो को आगे देखते रहेए तो नमस्ति दोस्तो मैं हूँ कोग शिक्तो चलिए वीडियो शुरू करते है तो दोस्तो ये है Honor 9 Lite का बॉक्स ब्लू कलर का सिम्पिल बॉक्स पैकेजिंग है और यहाँ पर बॉक्स का पीछी की तरफ Quad Camera, Honor Full View Display and 2.5D Card Glass ये सब मेन USB को हाइलाइट किया गया है और यहाँ पर ये फोन का कुछ स्पेसिफिकेशन लिखा है ओके सो नाव अभी सबसे पहले ये फोन का अन्बॉक्सिंग कर लेता है तो दोस्तों यहाँ पर बॉक्स को उपिन करने के बाद सबसे पहले आपको मिल जाता है फोन इटसेल यादि ओना नाइन लाइट और माइफ फास्ट इंप्रेशन इस वाव कमाल खा डिजाइन है रियली प्रिमियम लुकिंग ओके अभी फोन को साइड में लखते है और देखते है ये फोन के साथ और क्या के अक्सेसरीज मिल जाता है तो यहाँ पर है सीम इजेक्टर टूल अन देर यहाँ पर सेकेंड ग्रेट तो दोस्तो अलग से आपको कोई केस पर्चेस करने का ज़रूवत नहीं है केस का क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा मिलता है ओके अब लास्ट में यहाँ पर है एक माइक्कु उस्पी टू एवस्पी केबल चार्जिंग अन डेटा टांसफर के लिए और यह है पा फिसिकल ओभर्व्यू और स्पेसिफिकेशन बताएता हूँ तो दोस्तो फास्ट यह फोन का डिजाइन के बारे में बात करें तो यह फोन का फ्रांट साइड और बैक साइड दोनों की तरफ ही आपको 2.5D ग्लास मिलेगा साइड में मेटल फ्रेम के साथ और दोस्तो यह ग दिजाइन 25K प्लास फोन का डिजाइन के जैसा लगेगा हाला कि ग्लास फ्रांट एंड ग्लास बैक डिजाइन के लिए यहाँ पे फोन का उपर थोड़ा बहुत फिंगर पिन डास्ट आएगा बट उत्में ज्यादा भी नहीं है क्योंकि यहाँ पे ग्लास का उपर एक आमने की तरब मिलता है 5.65 इंच का IPS LCD डिस्प्ले जिसका रेजलेशन है 2160 पिक्सल इंटु 1080 पिक्सल यानि दोस्तों यह से पे फूल एजडी दिस्प्ले नहीं यह फूल एजडी प्लस डिस्प्ले है और यहाँ पी यह निउ इंडस्ट्रियल स्टाइल 18 इस्टु 9 रेशि इसी अच्छा है और अल्सू सनलाइट विजिबिलिटी इस गुड़ और डिस्प्ले का साइड अल्मोस्ट बेजल लेश है और डिस्प्ले का ऊपर नीची की तरब बेजल भी बहुत ही काम है यहाँ पर डिस्प्ले का ऊपर की तरब मिलता है डूल फ्रॉंट कैमेरा 13 मेग अपनचीन में यहाँ पर अनर का ब्रैंडिंग गिया हुआ है और फिजिकल नविगेशन बटन है आपको यहाँ पर ऑन स्कीन नविगेशन बटन मिलेगा ओके आप फोन का राइट साइड में मिलता है फोल्यूम अपडाउन बटन और उसके बाद है पार बटन और फोन का ओपर की तरब बिल्कुल ब्लैंक है यानि नो अर बलस्टर और नीची की तरब यहाँ पे मिलता है 3.5 mm स्टेडियो हेड़फोन जैक देन प्राइमारी माइक्रोफोन और उसके बाद यहाँ पे मिलता है माइक्रोपी स्लोट चार्जिंग अन डेटर रांसपर के लिए और अर्ष्ट में यहाँ पे है स्पीकर गिल्ड फोन का बैक साइड में मिलता है सेम कैमेरा सेट अप अज यानि सेम 13MP प्लस 2MP सेंसर का सेट अप उसके बाद यहाँ पे है सेकेंडरी माइक्रोफोन और यहाँ पे है सिंगल LED फ्लैस और उसका नीचे मिल जाएगा फिंगर पिं अब दोस्तों मेन टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो इस फोन पावर्ड बाए अनर ओन प्रोसेसर इसमें मिलता है हाई सिलिकन कीरिन 659 प्रोसेसर जोके एक अक्ताकुल प्रोसेसर है 4 2.36 गिगाट कोर और 4 1.7 गिगाट कोर विद माली T830 MP2 GPU यह फोन आप कोई इंडियान मार्केट में दो अलग अलग वेरियंट पे मिलेगा 3GB RAM के साथ 32GB का इंडलनेंस टोरेज और एक है 4GB RAM के साथ 64GB का इंडलनेंस टोरेज मेरा पास यह 3GB प्लास 32GB का वेरियंट है और फास्ट बूट के बाद यहापे फ्री RAM मिलता है 1.8GB और फ्री स्ट सेंसर, एंबियंट लाइट सेंसर, ग्रैविटी सेंसर, कॉंपस सेंसर और जाइरो सेंसर यानि जाइरो स्कॉप तो आप 360 डिग्री वीडियो देख सकते हैं तो यह फोन के लिए भीहार बॉक्स की सपोर्टेड है बाद नोट डाट आपको इसमें से 2.4GHz Wi-Fi बैंड का सप सपोर्ट मिलता है अब दोस्तों सॉप्ट्वेर के बारे में बात करें तो यह फोन आउट अप दा बॉक्स Android OEO 8.0 के साथ प्री इंस्टल आता है विद अनर का का स्टम EMI 8.0 के साथ अल्सों Android सीक्विटी पैच इस अपडेटेड फास्टी सेंसर बाट तो दोस्तों आपको अपको लॉट्स अब आदर कास्टोमाइजेशन का फीचर्स भी मिलेगा यह में अपको साउमी का मिय के जैसा ग्याल अक्याउंट सेकेंड स्पेस्ट्री फिंगर स्वाइप टू टेक स्किंशॉट्ट मोशन कांट्रोल सी यह सब फीचर्स अब को मिल जाएगा और अग्ड पिक्चर एंड पिक्चर मूद, 3D टाच, क्वीक रिप्लाइ फाम नोटिफिकिशन बार, स्वाइप गिस्टर्स और फिंगरफिन सेंसर यह सब फीचर्स भी आपको मिल जाएगा ओभराल यूजर इंटरफेस काफी फ्लूयर है डेली यूजर्स के लिए यहापे आपको फूल स्किन मूड में, यानी 18 इजटू 9 रिएश्यो के साथ यूजर का सकते हैं, आपको फूल स्किन डिस्प्ले का नाम से आप्शन मिल जाएगा, और गेमिंग का बारे में बात करें तो दोस्तों फ्रैंकली गेमिंग पर्फोर्मेंस मेरे को बहुत अच्छा नहीं लगा फिजिकल डूएल कैमेरा लेंज के लिए, और इसी के साथ साथ आपको और भी लॉट्स अब कैमेरा मूर मिलता है, प्रो वीडियो, प्रो फोटो, HDR मूर, टाइम लैप्स, पैनरोमा मूर, एटसेटरा, हाला कि अनफर्चुएटली नो स्लो मोशन, और आप और भी आदर्स क सपोर्ट नहीं मिलेगा, बाट इसमें जाइरो स्कूप सेंसर है, तो में भी आपको इन फ्यूचार EIS का सपोर्ट मिल सकता है, ओटी अप्रेट का थ्रू, पोट्रेट मूर का बात करें तो यहां पर पोट्रेट मूर बहुत ही अच्छा से काम करता है, बैक्ग्राउंड मे अच्छा सपोर्ट नुख द्रुसा भी आपको रियार कामेरा एण सेलफी डुनो काी फिक्चर क्वालीटि अच्छा मिलेगा प्राइस पहँले सबसे, और ? अज्सो ओर व्यूसित review with pros and cons and dedicated camera review gaming and performance review जल्दी आयागा so stay tuned and don't forget to subscribe मैं चैनल इस फोर में आपको 3000 mh का बैटरी मिलता है maybe आपको एक बार का चार्ज में almost full day का बैटरी वेकप मिल जायागा आपको ये फोन भी फिलाल दो कलर वेरियन में मिलेगा midnight black and sapphire blue कलर में and price and availability के बारे में बात करें तो दोस्तों ये फोन आपको flip card exclusive मिलेगा 3GB plus 32GB variant का price है 10,990 रूपीज and 4GB plus 64GB variant का price है 14,990 रूपीज यहाँ पर ये दो अलग अलग variant का price में price difference थोड़ा जाजा ही है so I think 3GB variant is more value for money तो guys अगर आपका budget 10,000 to 11,000 है और अगर आपने Redmi Note 4 लेने के लिए प्लान किया है जैना अभी आपको Redmi Note 4 लेने से Honor 9 Lite लेना ही सही रहेगा मेरा opinion में हालाकि आपको ये Redmi Note 4 का 4GB वाला variant discount price में आपको मिल जाएगा 11,000 का price में जहाँ पर 11,000 का price में आपको Honor 9 Lite का 3GB वाला variant मिलेगा बाट overall दोस्तो अगर आपको एक premium looking stylist phone new 18 is to 9 ratio display with better display quality plus far better camera dual camera का support front and rear camera दोनों में ही ये सब चाहिए तो आप Honor 9 Lite को purchase कर सकते है आपको ये phone का best file link आपको वीडियो का description में मिल जाएगा आप वहाँ से purchase कर सकते है तो दोस्तो ये था मेरा Honor 9 Lite का unboxing and my first impression stay tuned guys ये phone का और भी वीडियोस आने वाला है in-depth review के साथ अगर आप लोगों का कुछ questions आए ये phone के बारे में अगर मैं इस वीडियो में कुछ मिस कर गया हूँ तो आप comment करके बताईए तो मैं एक APQ वीडियो भी बना दूँगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज आप ये वीडियो को like and share कीजिए और आप चाहे तो मेरा चैनल को subscribe भी कर सकते हैं और हाँ subscribe बड़ों के पास जो छोटा सा bell icon है वापे भी एक बार click कर दिजिएगा ताकि आगे मेरा आने वाला सारे के सारे वीडियो का update आपको notification में मिलता रहाएगा So once again this is Koshik here and see you in the next one Thank you guys, thanks a lot for watching, bye